आज मैं Sharad Purnima के संदर्भ में चर्चा करना चाहूँगा। Sharad Purnima कब और क्यों मनाया जाता है? आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को Sharad Purnima मनाया जाता है। सभी पूर्णिमा में Sharad Purnima का विशेष महत्व बताया गया। आज 9 अक्टूबर को भारतवर्ष में Sharad Purnima मनाया जा रहा है। तीन बजकर इकतालीस मिनट से पूर्णिमा शुरू हो गई है और 10 अक्टूबर दो बजकर चौबीस मिनट पर समापन होगा। आज चंद्रमा सोलह कलाओं के साथ दिखाई पड़ता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन चंद्रमा की रोशनी शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक माना गया है। आज तीन बजकर इकतालीस मिनट से पूर्णिमा का प्रारंभ हो गया, जो 10 अक्टूबर को दो बजकर चौबीस मिनट पर समापन होगा। लोग सुबह से ही स्नान ध्यान कर पूर्णिमा मना रहे हैं। कथा सुनना काफ़ी महत्वपूर्ण बताया गया। जो श्रद्धालु इस पूर्णिमा को करते हैं उन्हें लाभ की प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है और दुख का नाश होता है। ऐसा कहा जाता है कि एक पौराणिक कथा है जिसमें एक साहूकार की दो बेटियां हुआ करती थी। दोनों बेटियां पूर्णिमा किया करती थीं। एक बार ऐसा हुआ कि छोटी बेटी पूर्णिमा नहीं की और जब उन्हें बच्चा हुआ तो मृत पाया गया। लेकिन जो बड़ी बेटी पूर्णिमा हमेशा कर रही थी, उसके स्पर्श से उस बच्चा का पुनः जीवित होना यह बतलाता है कि पूर्णिमा काफ़ी महत्वपूर्ण बताया गया है। आज भारतवर्ष में श्रद्धालु Sharad Purnima कर रहे हैं। इस दिन काला कपड़ा पहनना वर्जित है, सफ़ेद कपड़ा पहनने की बात कही गई है। रात्रि में खीर को आसमान की ओर छत पर लटका देना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि अमृत की वर्षा होती है और सुबह उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। धन्यवाद।